हेलो एवरीवन, मैं हूँ स्वाति और आज मैं आपके लिए एक बजट OTG का रिव्यू लाई हूँ, जिसमें अपनी प्राइस के अकॉर्डिंग ऐसे features हैं जो इसे बाकी ब्रांड्स के OTG से काफ़ी अलग बनाता है। ये है agaro का 40 लीटर ग्रैंड OTG। इसका अमेज़न पर प्राइस है 5939 रुपीज़। अब इस प्राइस के अकॉर्डिंग हम इसके features test करते हैं और देखते हैं कि ये urban rasoi के test में हिट होते हैं या miss. agaro का ये OTG 40 लीटर कैपेसिटी का है। इस category में मोस्टली ब्रांड्स के OTG का प्राइस agaro से कहीं ज़्यादा है। इस OTG का फ्रंट ग्लास ट्रांसपेरेंट है, टिंटेड नहीं है, जिससे अवन के अंदर क्या और कितना बेक हुआ है ये आप इजीली देख सकते हैं। अंदर तीन स्लॉट्स हैं जिसमें हम अलग-अलग ट्रे रख सकते हैं, वायर रैक, फूड ट्रे और क्रम ट्रे। इनके साथ रोटेसरी के लिए रॉड और फोक भी दिए हुए हैं। ये तीनों ट्रे, रोटेसरी रॉड, फोक और हैंडल हमें OTG के साथ ही मिलते हैं। ऊपर और नीचे दो दो हीटिंग एलिमेंट दिए हुए हैं जो ऑलमोस्ट सभी OTG में होता है, पर साथ में इसमें लाइट भी है जो बेकिंग ग्रिलिंग के टाइम ऑन रहती है, जिससे हम अपनी केक, ब्रेड, कुकीज़ या जो भी हम बना रहे हैं उसे इजीली देख सकते हैं, जो कि इस प्राइस रेंज के OTG में एक अच्छा एडिशन है। साथ में इसमें तीन नॉब्स दिए हुए हैं। फंक्शन नॉब, जिसमें हम अपनी रेसिपी के अकॉर्डिंग फंक्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। थर्मोस्टेट नॉब, जिससे 90 डिग्री टू 230 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर सिलेक्ट कर सकते हैं, जो काफ़ी बड़ी रेंज है। थर्ड है टाइम नॉब, जिसमें स्टे ऑन मोड भी है। इससे आप अपने OTG को जब तक चाहे तब तक ऑन रख सकते हैं। यूजुअली स्टे ऑन मोड इस रेंज के हर OTG में नहीं होता। अब सबसे पहले हम केक बेक करके देखते हैं। बेकिंग करने से पहले हमेशा हमें अवन को प्रीहीट करना होता है। बोथ रॉड्स ऑन फंक्शन में 180 डिग्री पर मैं 10 मिनट के लिए इसे प्रीहीट कर रही हूँ। प्रीहीटिंग स्टार्ट होते ही इंडिकेटर लाइट ऑन हो जाएगी और प्रोसेस बंद होने पर एक बेल के साथ लाइट ऑफ होती है, जिससे हमें पता पड़ जाता है कि अवन की प्रोसेस पूरी हो गई है। अब मैं सेंटर वाले स्लॉट में वायर रैक के ऊपर केक टिन रखकर बोथ रॉड्स ऑन मोड में 180 डिग्री पर 30 मिनट्स के लिए केक को बेक होने के लिए रख दूंगी और 30 मिनट्स बाद रिजल्ट आपके सामने है। जो हम कढ़ाई में केक बेक करते हैं और जो अवन में केक बेक करते हैं, दोनों की बेकिंग और टेस्ट में डेफिनेटली डिफरेंस होता है। अब हमारी बेकिंग तो बहुत अच्छी हो गई है, चलिए अब रोटेसरी फंक्शन ट्राई करते हैं।
फंक्शन नॉब से रोटेसरी मोड सिलेक्ट करके मैक्सिमम टेम्परेचर जो कि 230 डिग्री सेंटीग्रेड है, उस पर हम 10 मिनट के लिए अवन को प्रीहीट कर लेंगे। मैं इसमें पनीर टिक्का बना रही हूँ जो हाई टेम्परेचर पर बहुत ही अच्छा बनता है। पनीर टिक्का को रोटेसरी रॉड में इंसर्ट कर दिया है और रोटेसरी फोक की हेल्प से हम इसे टाइट कर लेंगे। अब इसे हम अवन में प्लेस कर देंगे। इसे मैंने टोटल 20 मिनट्स के लिए ऑन रखा था। इस मोड में नॉनवेज भी बहुत ही अच्छे से रोस्ट होता है, पर मैं वेजिटेरियन हूँ, इसीलिए आपको पनीर टिक्का बना के बता रही हूँ। 20 मिनट्स हो गए हैं, अवन बहुत ही ज़्यादा गर्म है, तो रोटेसरी हैंडल की हेल्प से हम टिक्का को निकालेंगे। बाहर से थोड़ा सा क्रस्ट, अंदर से जूसी पनीर, बिल्कुल रेस्टोरेंट वाली फील दे रहा था। और लास्ट में मैं ट्राई कर रही हूँ bread pizza. Both rods on function में 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए फिर से मैंने अवन को प्रीहीट कर लिया है। अब फूड ट्रे में हम इसे बेक करेंगे 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए ही। इस गरम ट्रे को होल्ड करने के लिए ट्रे हैंडल दिया हुआ है, जिससे इजीली हम इसे अवन से बाहर निकाल सकते हैं। और ये देखिए फूड ट्रे के कितने अच्छे ग्रिल मार्क्स आए हैं ब्रेड पर। तो फ्रेंड्स, मैंने इस OTG में बेकिंग, रोटेसरी और टोस्टिंग सभी ऑप्शंस ट्राई किए हैं और प्राइस के अकॉर्डिंग agaro का ये 40 लीटर ग्रैंड OTG urban Rasoi के test में हिट होता है, यानी कि पास हुआ है। अपनी प्राइस और फंक्शन के अकॉर्डिंग डेफिनेटली ये बजट OTG है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप चाहे तो इसे चेक कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। कमेंट करके मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज के साथ शेयर करें, Urban Rasoi को सब्सक्राइब करें और साथ ही में घंटी को ज़रूर से बजाइए मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। मैं स्वाति मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।